हाय गाइस, तो पिछले क्लास में हम लोगों ने fillable Form के बारे में पढ़ा था, तो आज भी fillable Form के बारे में पढ़ेंगे, बट जरा सा कुछ आगे पढ़ेंगे। तो पिछले क्लास में हम लोगों ने क्या सीखा था, ड्रॉप डाउन लिस्ट कैसे बनता है ये देखा था, चेक बॉक्स कैसे लगता है, चेक अनचेक कैसे किया जा सकता है। साथ ही साथ हम लोगों ने नाम लिखने के लिए देखा था कि आप किस तरह से नाम लिखने की फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं इन your Form, है ना गाइस। तो सेकेंड थिंग, आप इस तरह का चेक बॉक्स भी लगा सकते हैं ना। तो आज भी हम लोग ड्रॉप, अ, fillable Form के बारे में ही पढ़ेंगे, बट ज़रा कुछ आगे पढ़ेंगे, ठीक है गाइस। तो चलिए देखते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से आप सबमिट बटन क्लिक बना सकते हो, कैंसिल बटन बना सकते हो। सेकंड थिंग कि आप प्लीज़ सेलेक्ट कैटेगरी, इस तरह का बटन आप कैसे बना सकते हैं, और आप अपने टेक्स्ट को किस तरह से लॉक कर सकते हो। देखो ये टेक्स्ट लॉक हो चुका है, बट ये अनलॉक है, इसे आप एडिट कर सकते हो, सेलेक्ट कर सकते हो, और इसे नहीं। रीज़न ये है क्योंकि ये क्या है, डेवलपर के थ्रू बना हुआ है, यानी कि हमारा कंट्रोल्स के थ्रू बना हुआ है, है ना, active xcontrol के थ्रू बना हुआ। तो चलिए आज इसी को हम लोग देखते हैं कि इस तरह का डिज़ाइन हम लोग कैसे तैयार कर सकते हैं, ठीक है।
तो अब हम लोग चलते हैं, Form बनाते हैं, ठीक है। तो इस तरह का चीज़ हम लोग कैसे बनाएँगे देखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले अपना डेवलपर सेक्शन में जाते हैं हम लोग, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग आते हैं लेगेसी टूल्स। लेगेसी टूल्स के अंदर क्या है हमारा, active xcontrol है, ठीक है। तो ये चेक है, चेक बॉक्स एक्टिव हम लोग लगा रहे हैं, ठीक है। पहले तो चेक बॉक्स एक्टिव जब लगा तो active xcontrol ये फैसिलिटी देता है कि जब आप अपने एप्लीकेंट के लिए Form तैयार करे हो करोगे, सपोज किसी तरह का थ्री कैटेगरीज दे रहे हो, चलो मैं ऐसे देता हूँ, अच्छा ठीक है। तो चेक बॉक्स को अगर हमें एडिट करना है, जैसे कि यहाँ हमें कुछ नाम इसको रिप्लेस करना है किसी नाम से, तो हम लोग डायरेक्ट वे में यहाँ एडिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है गाइज। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले उस चेक बॉक्स वाले बटन पर राइट क्लिक करना है, चेक बॉक्स ऑब्जेक्ट में जाना है और यहाँ एडिट रहेगा। एडिट में जाओगे तब यह आपको नाम एडिट करने की फैसिलिटी देगा, ठीक है। कुछ भी आप बना दो, डिपेंड करता है आप क्या कर, आप कौन कौन सा काम करते हो या क्या करवाना चाह रहे हो, इस तरह का काम आप दे सकते हो। दूसरा, ये फोटोशॉप हो गया, बना दिया।
अब आप नोटिस करोगे कि अब मुझे इसे एडिट करना है, तो यहाँ से मैंने तो राइट क्लिक किया और नाम रिप्लेस किया, बट अगर मैं चाहूँगा कि इसका कुछ कलर वगैरह चेंज कर दूँ तो नहीं कर सकता हूँ। अगर मैं होम में जाता हूँ, मान लेता हूँ मैं इसका कलर रेड कर दूँ, तो डायरेक्ट वे में आप कुछ नहीं कर सकते हैं, बोल्ड भी नहीं कर सकते हैं, इवन आप साइज भी इंक्रीज डिक्रीज नहीं कर सकते हो। तो याद रखो, अगर active xcontrol के थ्रू आप बटन बना रहे हो तो अगर उसे मॉडिफाई करना है, उसका कलर चेंजेस करना है, तब आपको क्या करना है, उसके प्रॉपर्टीज पे जाना है, यानी कि उसे सेलेक्ट करो, आप डेवलपर में जाओ और उसका प्रॉपर्टीज आएगा तो उस प्रॉपर्टीज के थ्रू आप इसे मॉडिफाई कर सकते हैं। डायरेक्ट वे में मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। इसका कलर ब्लैक है, सपोज मुझे चाहिए ग्रीन या रेड या जो भी कलर हो, रेड तो रेड किया। यहाँ से इवन फॉन्ट सेक्शन है तो फॉन्ट से आपने कोई फॉन्ट चूज कर लिया। तो आपको डायरेक्ट वे में कुछ नहीं कर सकते, आपको कुछ भी करना है तो याद रखें आपको क्या करना है, उसके डायलॉग बॉक्स में जाना है, यानी प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज के थ्रू आप क्या कर सकते हो, उसे उसके डायलॉग बॉक्स में जाना है, उसके प्रॉपर्टीज के थ्रू ही आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। चलिए ठीक है, इसे मैं कैंसिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से मैंने किया। अब आप इसको चेक कर सकते हो, इस यहाँ से मुझे डिज़ाइन मोड से निकलना है तभी मैं इसको चेक अनचेक कर सकूँगा, ठीक है। तो डिज़ाइन से मैं बाहर निकल गया, अब इसे चेक करूँगा तो ये चेक हो सकता है, ठीक है। दोबारा क्लिक करूँगा तो अनचेक हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का आप बटन क्रिएट कर सकते हो active xcontrol के थ्रू। सेकेंड थिंग कि आप, मैंने ये स्क्वायर शेप वाला लिया है, आप क्या कर सकते हो, इलिप्स Form वाला भी ले सकते हो अगर प्रॉपर्टीज में ही जाते हो, एक्टिव में जाते हो। और यहाँ से ये टेक्स्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स आपको सिर्फ लिखने के लिए दे देगा, एकदम सिंपल सा, जैसे कि मैंने ये वाला जो बनाया है ये आपको इसी के थ्रू बनाया है। और आप राइट क्लिक करो और टेक्स्ट बॉक्स पर एडिट करो और यहाँ आप लिख सकते हो कुछ भी, what is your name. तो आप इस तरह से इवन इसका साइज भी आप इंक्रीज कर सकते हो बाहर, इस तरह से आप बटन क्रिएट करते हो, ये है active xcontrol के थ्रू, ठीक है। तो हम लोगों ने टेक्स्ट बॉक्स में देखा, उसी तरह आप क्या कर सकते हो, लेवल भी ले सकते हो। लेवल क्या करते हैं, लेवल लेते हैं, ठीक है। लेवल लिया तो जस्ट ये आपको सेम इसी की तरह है, सिंपल ये वाला सेक्शन ये लेवल के थ्रू लिखा जाता है। लेवल के थ्रू आप क्या करेंगे, सिर्फ लिख सकते हैं, ठीक है। और वो क्या होगा, लॉक हो जाएगा, उसे एप्लीकेंट एडिट नहीं कर सकेगा, छू भी नहीं सकता है अनटिल कि वो डिजाइन मोड में नहीं जाए, यानी कि डेवलपर सेक्शन में नहीं जाएगा, तब तक उसे वो छू भी नहीं सकता है, ठीक है। राइट क्लिक करें, लेवल में जाए, एडिट करें और अपने दिमाग से जो भी आपके पास क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आप टाइप कर सकते कर सकता है। ये आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। What is what is your current salary, इसका साइज इंक्रीज कर, तो एक तरह से ये आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। अगर मैं डिज़ाइन मोड से बाहर निकल रहा हूँ, अब मैं चाहता हूँ कि इसको छूँ तो नहीं छू सकता हूँ। याद रखें आपको ये एक तरह, याद रखें कि ये आपको एक तरह से सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। लेबल, ठीक है, लेबल से अगर आप कोई चीज़ लिखते हैं तो आप जो आपका जो एप्लीकेंट होगा तो वो उसे छू भी नहीं सकता है, एडिट नहीं कर सकता है डायरेक्ट वे में, ठीक। सेकेंड थिंग, हम लोगों ने चेक बॉक्स देखा था, अब उसी तरह से ऑप्शन बटन वाला देख रहा हूँ। ऑप्शन बटन वाला अगर मैं लेता हूँ बटन, तो अगर मैं इसको एडिट करता हूँ, प्रॉपर्टीज में गया, इसका बटन यहाँ पे कैप्शन होगा कहीं, कैप्शन आया, कैप इसका कैप्शन आया। अब कैप्शन से हम लोग क्या करते हैं, इसका नाम रिप्लेस करते हैं, मान लेते हैं मैं what is the current salary, one lakh twenty K to thirty K, ये क्लोज कर रहा हूँ। अगेन एक और ले रहा हूँ। अच्छा आप बात समझे, ये अभी सिंगल है तो इसे मैं चेक कर सकता हूँ, ठीक है। डिज़ाइन मोड से अगर मैं बाहर निकलता हूँ इसे चेक कर सकता हूँ, बट अब मैं चाहता हूँ कि इसे अनचेक करूँ तो नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। इसे आप अनचेक नहीं कर सकते हैं अनटिल कि आप अगेन एक और नहीं लगाते हो, यानी कि एटलीस्ट दो ऑप्शन बटन होने चाहिए तभी आप चेक और अनचेक कर सकते हैं, यानी वन एक से दूसरे पर आप जा सकते हो, ठीक है। तो अगेन मैं आपको समझाने के लिए एक और ले लेता हूँ ऑप्शन, ऑप्शन ये रहा ऑप्शन। अगेन मैं यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज में गया और इसका नाम यहाँ से थर्टी है ना, ट्वेंटी टू थर्टी के, अब यहाँ पे थर्टी के टू फिफ्टी के, इस तरह से हमने दो ऑप्शन क्रिएट किया। अब आप क्या कर सकते हो कि एक से दूसरे में आप जा सकते हो अगर डिजाइन मोड से बाहर निकलते हो तो, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग ऑप्शन बटन भी बनाते हैं। तो आप इस तरह से आप Form बनाते चलें, ठीक है गाइस। मैं सिर्फ आपको वे बता रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग Form क्रिएट करें।
ठीक है, तो चलिए देखता हूँ नेक्स्ट ऑप्शन। अब हम लोग ये इमेज है, इमेज active xcontrol. तो इमेज active xcontrol एकदम नॉर्मली है, जैसे कि मैंने ऊपर लगा रखा है इमेज वाला। तो इमेज तो आमतौर पर हम लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे, नॉर्मल वे में डायरेक्ट ही हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं इंसर्ट से, ठीक है। इंसर्ट्स के पिक्चर से आप डायरेक्ट ही इसे इंपोर्ट कर लेना, ठीक है। अच्छा, अब ये सब देखिए, ये सब हमारा स्पिन बटन है, ड्रॉप डाउन बटन जैसा कुछ बन रहा है, ठीक है, कॉम्बो बॉक्स है। ये सब हमें क्या देगा फैसिलिटी कि आप एक तरह से किसी चीज़ का स्ट्रक्चर बना सकते हो, ठीक है। ये सब Form में स्ट्रक्चर्स के लिए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। आमतौर पे इन सभी का इस्तेमाल क्या होता है, वेबसाइट डिजाइनिंग में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। यानी कि ऑनलाइन वहाँ हम लोग स्क्रॉल बटन बनाते हैं, चेक बॉक्स बनाते हैं, ये सब आमतौर पर सभी का सभी कहाँ बनेगा, वेबसाइट्स के लिए बनता है, ठीक है। जैसे कि सपोज मैं यहाँ करता हूँ तो ये आपको सिर्फ बटन दे देगा, ये कुछ काम का नहीं है, ठीक है। इसे अगर मैं प्रॉपर्टीज में जाऊँ तो आप क्या कर सकते हो, सिर्फ इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हो, टेक्स्ट नहीं दे सकते हो। तो ये जस्ट एक डिस्प्ले के Form में है कि इस तरह का एक स्ट्रक्चर होना चाहिए, ठीक है। आप इसका साइज भी बड़ा कर सकते हो, उसी तरह चेक बॉक्स भी ले सकते हो, जैसा कि मैंने यहाँ ले रखा है, है ना। तो आप इसमें टेक्स्ट राइट क्लिक करके टेक्स्ट लिख सकते हो, जैसे कि मैंने लिख रखा है प्रॉपर्टीज में जाना, और यहाँ से कैप्शन होगा कहीं, कैप्शन से आराम से आप उस पर टेक्स्ट लिख लेना। कैप्शन कहाँ है जी, वैल्यू, वैल्यू में है ना, तो सबसे नीचे वैल्यू, प्लीज सिलेक्ट कैटेगरी, यहाँ से आप इरेज करना और कुछ भी लिख सकते हो, प्लीज सिलेक्ट कैटेगरी। तो इस तरह से आप एडिट कर लेना, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है हमारा बटन, कमांड बटन, जो मैंने ये सब बनाया है, ये सब कमांड बटन के थ्रू ही बनाया है, ठीक है। तो कमांड बटन भी आप ले सकते हो, जस्ट क्लिक करो कहीं भी और यहाँ पे कमांड बटन आ जाएगा, राइट क्लिक करना और इसकी टेक्स्ट को आप एडिट कर लेना। याद रखना इन सभी का जो बटन है कुछ भी डायरेक्ट वे में आप इसका टेक्स्ट को कुछ एडिट नहीं कर सकते। अगर होम में जाओगे, बोल्ड करोगे, नहीं कर सकते हो, ये याद रखना है आपको। जब भी एडिट करना है तो आपको उसके प्रॉपर्टीज में ही जाना है, तभी आप उसे एडिट कर सकते हो, अदरवाइज उसे आप एडिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसके प्रॉपर्टीज में जाना, यहाँ सबमिट है, ब्लैक है, रेड है, जो भी आप जो भी आप कलर चूज करना चाहते हो आप कर लेना, ठीक है। यहाँ से सिस्टम है, सिस्टम पे भी जा सकते हो, पैलेट है, पैलेट पे भी जा सकते हो, यहाँ से आप कलर चूज कर लेना, ठीक।
चूँकि ये सबमिट है तो इसका ग्रीन रखता हूँ तो पता चले कि लोग इस तरह से आप क्रिएट कर सकते हो हर चीज़, ठीक। नेक्स्ट उसी तरह से ये स्क्रॉल बटन है हमारा, ठीक है। स्क्रॉल बटन मैंने बना दिया, मान लेता हूँ मैं तीन का ही बनाता हूँ, ये चार का ही बनाता हूँ, चलो तीन का ही स्क्रॉल बटन बनाया मैंने। अब मैं चाहता हूँ इसे यहाँ ले जाऊँ, तो ये याद रखना है आपको, लास्ट टाइम मैंने बहुत पहले पढ़ाया था कि आप क्या करना कि इंसर्ट शेप लेते हो तो उसे टेक्स्ट रैप करना पड़ता है ना, रैप टेक्स्ट हमने पढ़ा था ना, उसी तरह इसे भी रैप टेक्स्ट करना होगा। जिसको अगर आप एक जगह से दूसरी जगह ले जा सक जाना है, जैसे इन सभी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है, तो याद रखें आपको रैप टेक्स्ट करना है इसे भी। तो इन्हें रैप टेक्स्ट करने के लिए आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना और यहाँ फॉर्मेट कंट्रोल आएगा, ठीक है। तो फॉर्मेट कंट्रोल में आप जाओगे तो यहाँ पे आपके पास लेआउट है, लेआउट में जाना और यहाँ से आप इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करना, ओके करना, तो अब आप इसे कहीं भी ले जा सकोगे। ये याद रखना है गाइस। जैसे कि मैंने यहाँ पे टेक्स्ट तो लिख दिया, कुछ भी डमी टेक्स्ट मैंने लिख दिया, ठीक है। जैसे मान लेता हूँ यहाँ पे मैं जरा सा अच्छा नाम लिख देता हूँ ताकि अच्छा लगे, फोटोशॉप लिख दिया, इंटर कोरल ड्रॉ लिख दिया, इन डिज़ाइन लिख दिया, आफ्टर इफेक्ट लिख दिया। तो इस तरह का मैंने कुछ लिस्ट बनाया। अब इसे मैं चाहता हूँ कि उसके पास ले जाऊँ, तो जस्ट आपको क्या करना है, फॉर्मेट कंट्रोल पे जाना है, पिक्चर्स पे जाना है, लेआउट में जाना है और इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करना, ओके करना है। जस्ट आप इसे अपने अकॉर्डिंग डेकअप कर लें और इसका साइज छोटा बड़ा कर लें। तो इस तरह से क्या कर सकते हैं आप लिस्ट फॉर्मेट तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह का आप एक फॉर्मेट तैयार करें, आप आसानी से कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं। अब हमारा लास्ट क्या रह गया है, टॉगल बटन। तो टॉगल बटन भी वही है, जस्ट आपका कमांड बटन ही है। तो टॉगल बटन पे भी राइट क्लिक करो, एडिट करो। तो इस तरह से आप एडिट करो, यहाँ से नाम इसको रिप्लेस करो, कैंसिल, कुछ भी। अच्छा, अब हम लोग लास्ट चीज पढ़ने वाले हैं कि इस चीज को encrypt कैसे कर सकते हैं, यानी कि इसे प्रोटेक्ट सिक्योरिटी कैसे प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। इसे मैं चाहता हूँ कि इसमें password लग जाए, इस तरह का आपने डिज़ाइन बनाया है कुछ भी, मान लेता हूँ मैंने ये बना रखा है ना ऊपर में, इस तरह का मैंने स्ट्रक्चर बनाया। मैं चाहता हूँ कि अब प्रोटेक्टेड हो जाए, यानी कि इसमें password लग जाए, ठीक है, सामने वाला बंदा इसे एडिट ना कर पाए। डिजाइन मोड से मैं एग्जिट कर रहा हूँ। अब मैं चाहता हूँ ये फुल्ली प्रोटेक्शन में आ जाए। जैसे मैं अभी चाहूँगा तो आर यू सिटीजन, तो मैं इसे एडिट कर पा रहा हूँ इजी वे में। तब इसके लिए हमें क्या करना है गाइस कि डेवलपर में ही जाना है। पहला है रेस्ट्रिक्ट एडिटिंग, ठीक है, रेस्ट्रिक्ट एडिटिंग हम लोग कर देते हैं। तो एप्लीकेंट क्या होगा, उसे एडिट नहीं कर सकेगा, सिर्फ वो अपने ऑप्शंस को ही मॉडिफाई करेगा जो इसे गिवन दिया गया होगा, ठीक है। रेस्ट्रिक्ट पे ही चलते हैं। यहाँ पे फिल इन फॉर्म्स है already, yes start enforcing, yes start enforcing अगर मैं करता हूँ, इनपुट password मांग रहा है, अगर मैं password डालता हूँ तो हमें password बताना ही पड़ेगा उस लोग उसको, बट मैंने password नहीं डाला तो अब मैं अब इसके नेक्स्ट ऑप्शन को कुछ भी अब नहीं कर सकता हूँ। जो मेरे पास ऑप्शन है सिर्फ उसे ही मैं खेल सकता हूँ, उसके अलावा और कुछ नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ भी है, अब मैं कुछ मॉडिफाई करना चाहूँगा तो इससे कुछ मॉडिफाई नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। जो ऑप्शंस है आपने जो अपने एप्लीकेंट को दिया हुआ है वो सिर्फ उसे ही, उसके साथ ही खेलेगा वो, ठीक है गाइस। इतनी बात समझ में आ रही है मेरी? अच्छा, रेस्ट्रिक्ट एक तो आपका डेवलपर सेक्शन में भी है, सेकंड आपको यही चीज आपको रिव्यू में भी है, रिव्यू के थ्रू भी आप रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, ये याद रखें। अच्छा, लास्ट है कि आप इसे एक जगह से और अप्लाई कर सकते हो। यहाँ आपके पास प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट है, आप यहाँ से भी रेस्ट्रिक्ट एडिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैं लास्ट बता रहा हूँ जो चूंकि रेस्ट्रिक्ट एडिटिंग से अलग है जरा सा, ठीक है। तो विन वर्ड में क्या करते हैं, यानी कि हम लोग अपने फाइल को सेव जो करते हैं उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक तो कंट्रोल एस प्रेस करते हैं, इसके थ्रू भी हम लोग अपने फाइल को सेव कर सकते हैं। सेकेंड थिंग, आप अपने कीबोर्ड से F12 अगर प्रेस करते हैं F12, तो आपका सेव एज बटन खुल जाएगा। तो आप इसके थ्रू भी क्या कर सकते हैं, उसे एडिट कर सकते हैं। याद रखें क्या है कीबोर्ड का शॉर्टकट, F12। तो सेव एज का शॉर्टकट है F12, ये याद रखना आपको। F12 आप प्रेस करोगे, नाम यहाँ पे पुट करोगे, बस सेव करोगे, ये सेव हो जाएगा, ठीक है। एक है और इसमें password लगाने का तरीका, जब आप सेव और सेव एज करते हो तो यहाँ पे टूल जो ऑप्शन है, ये टूल ऑप्शन, इसके अंदर आप जनरल ऑप्शंस में जाते हो, ठीक है। जनरल ऑप्शन, टूल्स के जनरल ऑप्शन में अगर आप जाते हो तो आप यहाँ से भी इसे password प्रोवाइड कर सकते हो, जिसके थ्रू आपका जो फाइल होगा वो क्या होगा, फुल्ली प्रोटेक्टेड हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे जैसे मैंने वन टू थ्री दिया तो वन टू थ्री आप देना password टू ओपन में, और मॉडिफाई में भी password वन टू थ्री ही देना है, ये याद रखें।
आप ओके करते हो तो वन टू थ्री दिया तो अगेन ये पूछेगा वन टू थ्री, तो आप वन टू थ्री देना, ओके करोगे तो ये कंप्लीट प्रोटेक्टेड हो जाएगा, ठीक है। ये याद रखना, जो password लगाओगे वो आपको याद रखना होगा खोलने के समय, ठीक है। तो ये है हम लोगों का आज का क्लास, ठीक है ना गाइस। तो अब आप लोग इसे एडिट करें और अपने अकॉर्डिंग आप एक Form क्रिएट करें। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या करेंगे, मैथमेटिक्स का क्वेश्चंस बनाना सीखेंगे, इंटीग्रेशन, मैट्रिक्स, डिफरेंशिएशन, इन सब का क्वेश्चंस कैसे तैयार किया जाता है, तो उस तरह का हम लोग डिज़ाइन करना सीखेंगे, ठीक है। तब तक के लिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।